आप लोग का स्वागत है फिर से एक नई वीडियो पर। दोस्तों, अगर आप लोग सिंगर बनना चाहते हैं, सिंगिंग लाइन में जाना चाहते हैं, तो आज मैं आप लोग को एक ऑडिशन के बारे में बताऊंगा जो कि जेन्युइन ऑडिशन है और इस पर कुछ भी आप लोग को चार्जेस वगैरह नहीं पे करना पड़ेगा। और ये जो ऑडिशन है पहले मैं दे चुका हूँ, पहले सीजन में ये मैं दे चुका हूँ, इसलिए मैं आप लोग को अच्छी तरीके से मैं बता सकता हूँ। इसलिए आप लोग इस वीडियो को देखिएगा किस तरह से आप लोग को पार्टिसिपेट करना है या फिर क्या है क्या कुछ नहीं है, सब कुछ इस वीडियो में बताऊँगा, इसलिए आप लोग वीडियो में बने रहिए। तो चलिए बिना कुछ देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आप लोग को कुछ चीज़ दिखाता हूँ। ये जो आप लोग देख रहे हैं गाइज, आप लोग को अच्छे से नहीं दिख रहा होगा शायद, तो मैं आपको एक फ़ोटो लगा के दे दूंगा। ये जो है मेरा सर्टिफिकेट है, जो मुझे जो पिछले सीजन में मैं ऑडिशन दिया था उसका मेरा सर्टिफिकेट है। तो जब मैं पहला ऑडिशन दिया था उसमें मेरा सिलेक्शन हुआ था। उसके बाद जो सेमीफाइनल होता है उस पर भी मेरा सिलेक्शन, उस पर मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ था और सेमीफाइनल तक पहुंचने से सर्टिफिकेट मिल रहा था। तो ये एक बहुत ही बड़ा चीज़ है। और ये अगर सर्टिफिकेट मैं कहीं पे भी दिखाता हूँ तो इसका वैल्यू है, और अगर कोई भी मुझे देखेगा, इस सर्टिफिकेट को देखेगा तो बोलेगा नहीं इसको थोड़ा बहुत तो सिंगिंग का नॉलेज है। प्रेसिडेंट सिग्नेचर है इसका, इनका जो साई गुरुकुल ट्रस्ट का, और यहाँ पे साई गुरुकुल सेक्रेटरी का सिग्नेचर है। तो साई गुरुकुल जो है ट्रस्ट यहाँ पे ऑडिशन करवाया था। और रेडियो सिटी अगर आप लोग जानते होंगे तो रेडियो सिटी जो है इसका ऑडिशन करवाता है। शो का नाम है वो है super singer. Super singer का ऑडिशन निकल चुका है। तो इसमें अगर आप लोग पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो किस तरह से करेंगे, बहुत सारे हैं ऐसे जो मोबाइल चलाते हैं, ठीक है, तो मोबाइल से ही मैं आप लोग को बताता हूं ताकि आप लोग को सुविधा हो। तो डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट, देखिए यहाँ पे आप लोग को सर्च करना है W W dot radio city dot in R C double S, ये आप लोग को सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद पहला जो आप लोग को वेबसाइट खुल के आएगा उस वेबसाइट पे आप लोग को जाना है। उस वेबसाइट पे जाने के बाद आपको कुछ इस तरह का जो है इंटरफेस आप लोग को देखने को मिलेगा। यहाँ पे अगर आप लोग पढ़ना चाहते हैं, जानना चाहते हैं इसके बारे में, तो आप लोग about radio city super singer के बारे में आराम से जान सकते हैं। यहाँ पे रजिस्टर कर सकते हैं। रजिस्टर करने के लिए आप लोग को कुछ नहीं करना पड़ेगा, ओनली नेम देना पड़ेगा, date of birth, gender, gender में मेल फीमेल, कॉन्टैक्ट नंबर देना पड़ेगा, ईमेल, सिटी, बस यही आप लोग को देना है। तो अगर बात किया जाए सिटी का, तो आप लोग यहाँ पे कहाँ कहाँ इसका जो ऑडिशन है वो होगा। देखिए जिस जिस जगह में सिटी है उसी जगह में ऑडिशन इसका होगा। हैदराबाद में हो सकता है, पटना में कर सकते हैं, अगर आप लोग पटना वाले हैं तो पटना में ऑडिशन दे सकते हैं। पटना, दिल्ली, अहमदाबाद, सूरत, उसके बाद जमशेदपुर भी, अगर बहुत कोई जमशेदपुर से है तो जमशेदपुर वाले दे सकते हैं, रांची वाले दे सकते हैं, ठीक है, बेंगलोर वाले दे सकते हैं, बड़ोदरा वाले दे सकते हैं, और और भी बहुत सारा आप लोग यहाँ पे जाके देख सकते हैं, आराम से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आता है सिटी देने के बाद अपलोड सॉन्ग।
तो सॉन्ग पे आप लोग को वीडियो अपलोड करना पड़ेगा या फिर ऑडियो अपलोड करना पड़ेगा, तो ये मैं कंफर्म नहीं हूँ। अगर जब मैं कंफर्म होता हूँ तो मैं आप लोग को बताऊंगा। तो अपलोड सॉन्ग कीजिएगा। तो जैसे कि मैं ऑडिशन दिया था, मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ मैं ऑडिशन दिया था, तो आप लोग बोलेंगे कि तुमको पता नहीं है तो तुम ऑडिशन के पहले कैसे दिया था। तो मैं जो ऑडिशन दिया था वो मैं पहले ऑफलाइन में ऑडिशन दिया था, ऑनलाइन नहीं दिया था, ठीक है। तो ऑफलाइन जब मैं दिया था तो ऑफलाइन का भी मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। ऑफलाइन का क्या होता है, स्कूल कॉलेज इस तरफ में आते हैं, कॉलेजेस वगैरह में ऑडिशन लेने आते हैं। मेरा जैसे कि हुआ था, सिलेक्शन हुआ था, कॉलेज में ऑडिशन लेने आया था और कॉलेज में मैं गया था, तो वहाँ पे मेरा सिलेक्शन हुआ था। वहाँ से सिलेक्शन होने के बाद डायरेक्ट मैं जमशेदपुर गया था, जमशेदपुर में ऑडिशन दिया था जो सेमीफाइनल होता है, फिर वहाँ पर मुझे सर्टिफिकेट मिला। तो बहुत ही उसका एक अलग मैं वीडियो बनाया हूँ, अगर आप लोग देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। और और भी मैं एक्सपीरियंस इसके बारे में शेयर करूंगा, अगर आप लोग जानना चाहते हैं तो कमेंट कीजिएगा। और देखिए आप लोग देख सकते हैं अपलोड फोटो में आप लोग फोटो में अपलोड कर सकते हैं, नो फाइल चूज जो, तो आराम से यहाँ पे देख सकते हैं जो सॉन्ग बोला है। तो हमको लग रहा है जहाँ तक देखिए फाइव एम बी बोल रहा है, मतलब ऑडियो शायद भेजना पड़ेगा आपको, क्योंकि देखिए हाँ ऑडियो यहाँ पे अभी अभी कंफर्म हो गया है, क्योंकि यहाँ पे फोटो भेजने बोल रहा है आपको। फोटो इसलिए भेजने बोल रहा है क्योंकि वीडियो नहीं मांग रहा है, यहाँ पे आपको ऑडियो मांग रहा है और ऑडियो कम फाइल का होता है। तो यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है, song should be song only song बोला गया है, अगर वीडियो रहता तो वीडियो बोला जाता। आप लोग यहाँ पे बिल्कुल कंफर्म हो जाइए कि यहाँ पे ऑडियो ही बोला है, इसलिए ऑडियो अच्छे से रिकॉर्ड करना है, मिक्सिंग वगैरह मत कीजिएगा, ऑडियो अच्छे से रिकॉर्ड करके यहाँ पे अपलोड वाले ऑप्शन पे डाल दीजिएगा। Song should be in M P three, देखिए यहाँ पे बोला भी है एम पी थ्री, मैं पढ़ा नहीं था, मैं डायरेक्टली वीडियो बना रहा हूँ, जब अपडेट मिला उसके बाद मैं वीडियो बना रहा हूँ। M P three and A M R format and size should not exceed five M B, ठीक है। तो यहाँ पे बोल रहा है कि जो ए एम आर होगा और एम पी थ्री होगा साइज नहीं इसका एग्जिट करेगा, ठीक है। तो इसलिए आप लोग को जो फाइव एम बी का है फाइल बनाना है और यहाँ पे अपलोड करना है। उसके बाद अपलोड फोटो, फोटो भी आपको कैसे फॉर्मेट में करना है, P N G format M and size should not exceed one M B. देखिए यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, यहाँ पे बोला जा रहा है कि आपको जो है एम पी थ्री और ए एम आर में फॉर्मेट में आप लोग को करना है, चूज फाइल करके यहाँ पे देना है। उसके बाद जो है पीएनजी और जेपीजी पीएनजी फॉर्मेट होता है एक फ़ोटो का, तो उस फोटो में कन्वर्ट करके आप लोग को यहाँ पे फाइल में करना है। अगर फिर भी आप लोग को कुछ दिक्कत होता है और वीडियो आप लोग को चाहिए तो आप लोग मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं उस पर मैं वीडियो बनाऊंगा। उसके बाद जो कैप्चा रहेगा, कैप्चा आप लोग यहाँ पे करके जो जिस तरह से रहेगा आप लोग डाल के यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन पे क्लिक करके उसके बाद रिसीव नोटिफिकेशन ईमेल्स पर क्लिक करके यहाँ पे टिक सही टिक कीजिएगा। उसके बाद सबमिट पे क्लिक कर दीजिएगा।
तो यही चीज़ है गाइस, इस तरह से आप लोग यहाँ पे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और यही चीज़ था, मैं ऑफलाइन ऑडिशन दिया था, इसमें ऑनलाइन ऑडिशन नहीं दिया था। और अभी जो है इसका जो ऑडिशन हो रहा है वो ऑनलाइन हो रहा है। अगर फिर भी अगर ऑफलाइन ऑडिशन होता है या फिर व्हाट्सअप नंबर वगैरह मुझे मिलता है तो मैं आप लोग को डेफिनेटली गाइज मैं आप लोग को बताऊंगा, हंड्रेड परसेंट बताऊंगा। इसलिए आप लोग इस चैनल पर बने रहिए और मैं भी इस पे ऑडिशन देने वाला हूँ, इसलिए मैं भी इनके बारे में बहुत कुछ जानकारी लेने वाला हूँ। इसलिए आप लोग मेरे चैनल में बने रहिए ताकि आप लोगों को जो पूरी जानकारी इसका मिल सके और आप लोग इसमें आराम से ऑडिशन दे सकते हैं। अभी भी टाइम पार नहीं हुआ है, कुछ भी लेट नहीं हुआ है। और ऐसा बात नहीं है कि लेट नहीं हुआ है मतलब अभी ऑडिशन नहीं देना है, तुरंत आप लोग जितना जल्दी हो सके ऑडिशन दीजिए, क्योंकि बहुत ही धड़ाधड़ ऑडिशन होते रहता है। तो यही बात है, अगर आप लोग सिलेक्शन होते हैं ऑनलाइन में तो आप लोग को बुलाया जाएगा। तो यही इस वीडियो में था, आप लोग को देना था अपडेट। तो आप लोग को कैसा लगा वीडियो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में।